सभी साधकों को मेरा प्रणाम। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं व्यंकटेश स्तोत्र के बारे में। यानी आप सभी को पता है कि जिन्हें हम व्यंकटेश के स्वरूप में जिन्हें हम देखते हैं, जिनकी प्रतिमा हम देखते हैं, जिनकी मूर्ति हम बालाजी में जाके जिसका दर्शन करते हैं, वे स्वयं भगवान विष्णु के ही अवतार हैं, जिन्हें हम विष्णु स्वरूप देखते हैं। तो जिन्होंने तिरुपति में जाके बालाजी के दर्शन लिए हैं, उन सभी को तो पता ही होगा कि कितनी नयन रम्य ऐसी मूर्ति भगवान विष्णु की है, वेंकटेश भगवान की है। तो वेंकटेश भगवान की जो पत्नी है पद्मावती, उनके साथ वे तिरुमला में ही उन्होंने अपना स्थान स्थापित किया। तो व्यंकटेश स्तोत्र के बारे में कई लोग ऐसा संभ्रमणा रखते हैं कि कौन से समय इसका पठन करना चाहिए, कौन से नियम के साथ इसका पठन करना चाहिए, कौन सा आसन लेना चाहिए, किस दिन से हम ये स्तोत्र की शुरुआत कर सकते हैं। तो ऐसे कई सारे प्रश्न हमें पड़ते ही रहते हैं। तो यही चीज़ के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो आप सभी को पता है कि भगवान विष्णु यानी उनका जो व्यंकटेश स्तोत्र है, इसमें उनके गुणों का, उनकी लीलाओं का और उनके स्वरूप का बहुत ही सुंदर तरीके से वर्णन किया गया है। आप जब ये स्तोत्र पढ़ना शुरू करेंगे तब आप देखेंगे कि उसमें उनका स्वरूप कैसे सुंदर तरीके से उनका वर्णन किया गया है, उन्होंने कौन सी कौन सी लीलाएं की हैं, जो भगवान विष्णु के गुण है। आप सभी को पता है कि कृष्ण अवतार में या तो फिर राम जी के अवतार में, हर एक अवतार में भगवान विष्णु में कई सारी लीलाएं दिखाई है और जिनका हमारे जीवन में कई सारी संकटों पे कहा जाए या तो फिर कई सारी कठिनाइयां जो हम आ, हमारे जीवन में हमारे सामने आती है, उसमें हम उसमें से कैसे मार्ग निकाल सकते हैं, उसका बहुत ही सुंदर तरीके से भगवान विष्णु ने हमें मार्गदर्शन किया है। तो आप सभी को पता है कि हम हिंदू धर्म में कई सारे ऐसे मंत्र हैं, कई सारे ऐसे स्तोत्र हैं जिसमें जब हम पठन शुरू करते हैं तो उसमें वो भगवान के गुण और लीलाओं का ही हम पठन करते हैं, यानी हम उनकी स्तुति करते हैं और हम उन्हें प्रसन्न करने की चाह रखते हैं। तो ऐसा ही एक बहुत ही प्रभावी माना गया है ये व्यंकटेश स्तोत्र। तो व्यंकटेश स्तोत्र का पठन हमें क्यों करना चाहिए? तो जो भी भक्तगण हैं, जो विष्णु की भक्ति करते हैं या तो उनमें श्रद्धा भी रखते हैं, तो वे हमेशा उनकी स्तुति करने में लगे रहते हैं या तो फिर वे चाहते हैं कि भगवान विष्णु हमारा संरक्षण करें। यानी पहली चीज़ ये है कि अगर आप संरक्षण पाना चाहते हैं, अगर आप ऐसी कोई परिस्थिति में फंस गए हैं, तो अगर आपको संरक्षण की ज़रूरत है तो ऐसे में आप भगवान विष्णु का ये जो व्यंकटेश स्तोत्र है उसकी आप पूजा या पठन कीजिए। दूसरा एक है कि अगर आप मनस शांति पाना चाहते हैं, आध्यात्म में जो अगर यानी स्पिरिचुअल आप प्रगति करना चाहते हैं, तो ऐसे में भी आप ये व्यंकटेश स्तोत्र पढ़ सकते हैं। अगर आपके घर में कोई धन की कमी है या तो फिर वृद्धि नहीं हो रही है या तो सुख समृद्धि नहीं आ रही है, तो ऐसे में आप भगवान विष्णु की ज़रूर अर्चना कीजिए, पूजा कीजिए, क्योंकि भगवान विष्णु ये जो है वो हमें सुख समृद्धि, धन प्राप्ति, यही सारी चीज़ों के लिए उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा पूजा जाता है। तो चलिए देखते हैं कि व्यंकटेश स्तोत्र का पठन हमें कैसे और कौन से दिन करना है। तो सबसे पहले कई लोग ऐसी विवंचना में है कि व्यंकटेश स्तोत्र हमें सुबह के समय पढ़ना चाहिए या तो फिर मध्य रात्रि पढ़ना चाहिए या तो फिर संध्या काल यानी शाम के समय पढ़ना चाहिए। तो कौन से समय हमें ये चीज़ करनी चाहिए? तो मैं आप सभी को यही कहूँगी कि सभी जो लोग हैं वो यही मानते हैं कि मध्य रात्रि यानी 12 बजे का जो समय है, ऐसे समय पे हमें व्यंकटेश स्तोत्र बोलना चाहिए। लेकिन आजकल के जो ये हमारा रूटीन है, जो हमारा जीवन हम व्यतीत कर रहे हैं, इतना स्ट्रेस होता है, जॉब होती है, तो ऐसे में हम अगर सुबह के समय पढ़े तो तो ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप सुबह के समय आपको वक्त मिलता है, जब आप पूजा अर्चना करते हैं, तो उस समय भी आप सुबह एक बार इसका पठन जो नित्य करना चाहते हैं, यानी रोज अगर मैं एक बार पढ़ूँ तो, ऐसा जिन्हें प्रश्न है, तो आप रोज सुबह भी आप जब पूजा पाठ करते हैं ऐसे समय भी आप व्यंकटेश स्तोत्र पढ़ सकते हैं। लेकिन जो अनुष्ठान करना चाहते हैं या तो फिर जो भगवान विष्णु को प्रसन्न करना चाहते हैं और किसी उद्देश्य को लेके ये चीज़ करना चाहते हैं, तो उन लोगों को तो मैं यही कहूँगी कि आप मध्य रात्रि यानी 12 बजे इसका अनुष्ठान कीजिए, क्योंकि यही उचित समय है। ऐसा कहा जाता है कि दिन भर हम अगर व्यंकटेश स्तोत्र पढ़ते हैं तो उससे कुछ हमें फायदा नहीं होता है, ऐसे नहीं है, उससे कुछ नुकसान नहीं होता है। लेकिन अगर आप 10 गुना फायदा लेना चाहते हैं तो इसको मध्य रात्रि यानी रात के समय इसका अनुष्ठान कीजिए। तो जो व्यक्ति मनोवांछित फल पाना चाहता है या तो फिर ये व्यंकटेश स्तोत्र का अनुष्ठान करना चाहते हैं, उनके लिए कुछ नियम है जो हमें अच्छे से उसको संभाल के ही ये चीज़ करनी है। तो सबसे पहला नियम है कि जब आप व्यंकटेश स्तोत्र का अनुष्ठान करेंगे तो वो कितने दिन का होगा, तो वो 21 दिन का कर सकते हैं। कितनी बार हमें उसे बोलना है, तो एक दिन में हमें उसे 21 बार बोलना है, जिसे हम एक मंडल कहते हैं। वैसे कई सारी पुस्तकों में मैंने देखा है कि मंडल की जो आंकड़े हैं, जो अंक है, वो अलग-अलग है। जैसे हम एक मंडल को 21 बार बोलते हैं, लेकिन हमारे जो महाराष्ट्रियन समाज में एक पुस्तिका मैंने पढ़ी थी संपूर्ण चातुर्मास करके, तो उसमें उन्होंने कहा है कि एक मंडल है उसका मतलब है कि आपको वो 142 टाइम्स पढ़ना है, उसे हम एक मंडल कहते हैं। लेकिन कुछ अलग-अलग अगर हम पुस्तकें पढ़ते हैं तो उसमें एक मंडल को 21 बार, और हम जैसे रूटीन में हमारा काफ़ी बिजी शेड्यूल रहता है तो ऐसे में 21 बार करना ही हमारे लिए पॉसिबल है। तो एक मंडल कीजिए, यानी 21 दिन में हमें हर दिन 21 बार ये व्यंकटेश स्तोत्र का पठन करना है। समय आपको मैंने बताया है कि 12 बजे हमें ये शुरू करना है, यानी आपको जब आप अच्छे से ये शुरू करेंगे अनुष्ठान तो आपको ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे अच्छे से शुचिर्भूत होके यानी स्नान करके आपको 12 बजे एग्जैक्ट वो चीज़ शुरू करनी है।
तो ऐसे में हम क्या पूजा करें? तो अगर आपके पास वेंकटेश जी की मूर्ति है या तो फिर वो भगवान विष्णु की भी अगर आपके पास प्रतिमा है या मूर्ति है, तो उसके सामने बैठ के अच्छे से तेल या घी का दीपक जलाएं, अगरबत्ती लगाएं और आपके आसपास की जो भूमि है उसे शुद्ध कर लीजिए। शुद्ध करने के लिए मैं हमेशा कहती हूँ कि गौमूत्र आप इसका छिड़काव कर सकते हैं या तो फिर दूध में कोई सोने की चीज़ डाल के उसका भी छिड़काव कर सकते हैं ताकि वो भूमि शुद्ध हो जाए। आपके आसपास का जो वातावरण है वो काफ़ी शांत होना चाहिए, ज़्यादा कहीं आवाज़ आ रही है ऐसे नहीं। वैसे तो जब हम मध्य रात्रि होते हैं तो वातावरण शांत ही रहता है, तो ऐसे शांत और स्वच्छ आपका वातावरण चाहिए। तीसरा है कि सबसे पहले हमें करना है संकल्प। तो जो भी आपके मन में है, यानी जो भी भक्त भगवान विष्णु की ये जो आराधना करने जा रहा है, तो संकल्प करते समय आपके मन में जो भी इच्छाएं हैं वो भगवान जी को स्पष्ट रूप से बताइए कि अगर आप नौकरी पाना चाहते हैं या तो फिर आप ये चीज़ सोचते हैं कि मेरे घर में धन की वृद्धि हो, मेरा जो बिजनेस है वो अच्छे से चले, मेरा जो दुकान है उसमें अच्छे से सेल हो, कोई भी चीज़ अगर आप बेचते हैं तो उसको अच्छे से उसमें मेरी प्रगति हो, या तो फिर जो कोई विद्यार्थी है वो चाहता है कि मैं विद्या अच्छे से प्राप्त करूं, या तो फिर मुझे कहीं अच्छे कॉलेज में एडमिशन मिल जाए, कहीं मुझे अच्छी जगह नौकरी लग जाए। तो ऐसे कोई भी व्यक्ति, छोटे बच्चे से लेके, यानी जो आठ या नौ साल का बच्चा हो चुका है, अगर वो भी करना चाहता है तो कर सकते हैं। कोई भी माँ कर सकती है, कोई भी पुरुष कर सकता है, कोई भी महिला जो विवाहित है, जो अविवाहित है, जो विधवा स्त्री है, ऐसे भी ये व्यंकटेश स्तोत्र का अनुष्ठान कर सकते हैं। और एक चीज़ है कि संकल्प सही से कीजिएगा और उसके बाद पठन शुरू कीजिए। तो कौन से दिन हम ये चीज़ कर सकते हैं शुरू? तो सोमवार के दिन आपको ये नहीं करना है। सोमवार के दिन यानी सोमवार ये जो दिन है वो हमारे शिव जी को दिया गया हुआ दिन है, तो उस समय उस दिन आप शुरू नहीं कीजिएगा। आप बुधवार के दिन शुरू कर सकते हैं, गुरुवार के दिन शुरू कर सकते हैं, या तो फिर शुक्रवार के दिन शुरू कर सकते हैं। और तिथि अगर आप जानना चाहते हैं तो तिथि है एकादशी के दिन शुरू कर सकते हैं, चतुर्थी के दिन शुरू कर सकते हैं, दशमी के दिन कर सकते हैं। ऐसी जो दो चार तिथियां हैं उसमें आप अच्छे से शुरू कीजिए। एकादशी के दिन अगर आप शुरू करते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन बुधवार, गुरुवार और शुक्रवार इन तीन दिनों में आप कभी भी शुरू कर सकते हैं। 21 दिन हमें ये चीज़ करनी है, यानी ये व्यंकटेश स्तोत्र का पठन करना है रोज 21 बार। दूसरी आपको प्रश्न पड़ेगा कि आसन कौन से रंग का लूं, तो नीले रंग का अगर आपके पास कोई शॉल है या तो फिर आसन है, या तो फिर आजकल तो बहुत ही सुंदर सुंदर से आसन हमें मार्केट में मिल ही जाते हैं, तो अगर ब्लू कलर का यानी नीले रंग का आसन अगर आपको मिलता है तो उसके ऊपर बैठ के ये साधना कीजिए। अगर नहीं है आपके पास तो श्वेत रंग का भी ले सकते हैं। वस्त्र कौन से पहने, तो नीले रंग के अगर आपके पास है तो कर सकते हैं, नहीं तो श्वेत रंग का वस्त्र भी चल सकता है। लेकिन रोज मध्य रात्रि यानी 12 बजे हमें ये स्तोत्र का पठन शुरू करना है।
आसन हो गया है। अभी आप सोचेंगे कि मैं इसको काउंटिंग कैसे करूं, तो आजकल काउंटर्स भी मिलते हैं, या तो फिर कोई भी चीज़ 21 ले लिए, जैसे कि हम मूंगफली के दाने ले सकते हैं या तो फिर चावल के दाने ले सकते हैं, कोई भी चीज़ जो 21 बार आप अच्छे से काउंट कर सकें। तीसरा है कि हम कौन सा भोग दिखाएं। तो वेंकटेश जी यानी हमारे भगवान विष्णु, उनको खीर भी बहुत पसंद है, तो अगर आप उनको खीर दिखाते हैं तो जब आपका ये अनुष्ठान खत्म हो जाएगा वो दिन का, यानी 21 बार आप पढ़ चुके हैं और उसके बाद वो भोग आप खुद प्राशन कर सकते हैं या तो फिर परिवार वालों को भी उसको दे सकते हैं। तो ऐसे नियम है इसके, उसको अच्छे तरीके से फॉलो कीजिए। नियम एक उसमें ऐसा भी है कि आपको ब्रह्मचर्यत्व का पालन करना है, यानी आपको थोड़ा मांस नहीं खाना है या तो फिर आप कुछ अल्कोहल भी लेते हैं, शराब पीते हैं, तो वो चीज़ को टालिए। मांसाहार नहीं करना है, ज़्यादा गुस्से वाली चीज़ या तो फिर असत्य विचार नहीं करना है, क्रोध नहीं करना है, किसी के ऊपर गुस्सा नहीं करना है। ये सारी चीज़ों को आप थोड़ा ध्यान रखिए। जितना हो सके उतना आप मौन रहिए, जितना कम बातचीत कर सके उतना कीजिए, यानी व्यंकटेश स्तोत्र का जो इफेक्ट है, जो वाइब्रेशन है, वो आपको ज़्यादा से ज़्यादा मिलेंगे। तो ऐसे जो दो चार नियम है, इसको आप अच्छे से इसका आचरण कीजिए और फिर देखिए कि आपको क्या उससे फ़ायदा होता है। तो 21 दिन ये व्यंकटेश स्तोत्र आपको पढ़ना है, जिसमें गुण और लीलाओं का ही उनकी स्तुति बताई गई है। करने से होगा, अगर आप करेंगे, श्रद्धा और विश्वास से करेंगे तो ये अनुष्ठान आपको बहुत ही फलदायी होगा। और हम भी भगवान विष्णु से प्रार्थना करेंगे कि जो भी भक्त आपकी सेवा में आए, जो भी आपके शरण में आए, उनके मनोवांछित फल आप ज़रूर पूर्ण कीजिएगा। और संकल्प में सही से बताइए कि आप क्या इच्छा रखते हैं, क्योंकि भगवान जी को भी इच्छा बताना ज़रूरी है, बताए बिना तो उनको भी नहीं पता चलेगा। तो ये ज़रूर कीजिए अनुष्ठान और फिर मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको क्या अनुभव आए। तो 21 दिन और रोज़ 21 बार ये व्यंकटेश स्तोत्र। मिलते हैं अगले एपिसोड में ऐसे ही सुंदर एक विषय के साथ। तब तक अगर अभी भी आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अच्छे अच्छे कमेंट्स तो आप करते ही हैं। धन्यवाद।